हिमांशु शर्मा का जो सवाल है वो आराम से उत्तर देने लायक है। 15 दिसंबर की यूपी पीसीएस की परीक्षा है। प्रारंभिक परीक्षा यूपी पीसीएस में बड़ी चुनौती होती है। अक्सर लोग आईएएस का भी प्रीलिम निकाल लेते हैं, लेकिन यूपी पीसीएस का प्रीलिम निकालने में मुश्किल होती है, क्योंकि बहुत ज्यादा फैक्चुअल होता है, तथ्यात्मक होता है। निश्चित रूप से आईएएस प्रीलिम परीक्षा में जो जीएस का प्रश्न पत्र है और पीसीएस प्रीलिम में जीएस का प्रश्न पत्र, दोनों में स्वरूप और प्रकृति में काफी अंतर होता है। आईएएस में किताबों से प्रत्यक्ष सवाल नहीं पूछे जाते, लेकिन पीसीएस प्रीलिम परीक्षा में जो प्रथम प्रश्न पत्र होता है यानी सामान्य अध्ययन का, उसमें किताबों से डायरेक्ट सवाल पूछे जाते हैं। दोनों में ये एक बड़ा अंतर पाया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि दो पेपर होते हैं। पहला प्रश्न पत्र जीएस का होगा, 15 दिसंबर को जो परीक्षा होगी, और दूसरा सी सेट का होगा। जीएस प्रश्न पत्र में 150 प्रश्न पूछे जाएंगे, 200 अंकों के होंगे। दूसरा प्रश्न पत्र सी सेट का होगा, जिनमें 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और वो क्वालिफाइंग होता है। सी सेट में अगर आप 33% मार्क्स हासिल कर लेते हैं तो आपको सी सेट क्वालिफाई माना जाएगा, ठीक है। इसलिए यहां पर चूंकि मेरिट मुख्य परीक्षा के लिए आपका चयन जीएस प्रश्न पत्र के आधार पर होगा, ठीक है। सवाल किसने पूछा था? हिमांशु शर्मा ने। तो मुख्य परीक्षा यूपी पीसीएस मुख्य परीक्षा में आपका चयन जीएस प्रश्न पत्र के बल पर होगा, यानी प्रीलिम आप जीएस प्रश्न पत्र के बल पर ही क्वालिफाई करेंगे। तो प्रीलिम की तय में जीएस प्रश्न पत्र की तैयारी ही सबसे बड़ा मुद्दा है। सवाल है कि जीएस प्रश्न पत्र कैसे तैयार करें। इतिहास भी आएगा सामान्य अध्ययन में, भूगोल, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय राज्य व्यवस्था, सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, जनसंख्या, नगरीकरण, उत्तर प्रदेश के विशेष ज्ञान से भी कुछ सवाल दो चार छह पूछे जाते हैं, लेकिन वो कोई बड़ा मुद्दा नहीं होता है। हमें तैयारी उन विषयों से करनी चाहिए जहां से ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हमें ये पता करना होगा कि किन विषयों से ज्यादा प्रश्न पूछे जाने की प्रवृत्ति पिछले सालों में रही है। इस प्रवृत्ति पर मैं चर्चा कर लूं कि अगर इतिहास, भूगोल, पॉलिटी, भारतीय अर्थव्यवस्था, पर्यावरण, जनसंख्या, नगरीकरण, करंट अफेयर, साइंस और यूपी स्पेशल से सवाल पूछे जाएंगे तो प्रवृत्ति क्या रही है सवालों के पूछे जाने की, आइए मैं उस पर चर्चा कर लूं। आपके सामने दिख रहा है UP PCS prelim exam first paper GS. इतिहास से अब तक जो प्रवृत्ति रही है वो 25 से 30 प्रश्नों के पूछने की रही है। हम एक मोटा मोटा दे रहे हैं, इसमें वेरिएशन आता है। 25 किसी वर्ष 25 पूछे जाएंगे, किसी वर्ष 27 और किसी वर्ष 30 भी पूछे जाएंगे। इतिहास से 25 से 30 पूछे जाएंगे। इसके अलावा ज्योग्राफी में ज्योग्राफी में लगभग 20 से 25 प्रश्न पूछे जाते हैं। क्लियर? क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, किस किताब से तैयारी करनी है, शुरुआत कहां से करें, इस पर मैं अभी आता हूं, थोड़ी देर में चर्चा करूंगा। मैं बताऊंगा कि इन तीन महीनों में आपको क्या करना चाहिए? करंट अफेयर्स से 20 सवाल भी पूछे गए हैं और सबसे बड़ी बात कि अधिकतम 40 भी पूछे गए हैं। लेकिन मैंने यहाँ 20 से 35 इसलिए लिखा है क्योंकि ज़्यादातर 20 से 35 के बीच में पूछे जाते हैं। अब प्रश्नों की प्रवृत्ति ज़्यादातर करंट आधारित हो रही है। अगर आप समसामयिक अध्ययन से दूर हैं तो भूल जाइए कि आप प्रीलिम पास कर सकते हैं। इसलिए पहला सलाह यही दूँगा कि सबसे ज़्यादा करंट अफेयर्स को कवर करें। कहाँ से करें सब बताऊँगा। फ़िलहाल ये बता दूँ कि अगर आप करंट अफेयर्स इन तीन महीनों में सबसे ज़्यादा पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आपके पास होने की संभावना भी सबसे ज़्यादा रहेगी। करंट अफेयर्स की तैयारी क्या मैं करवाऊँगा, इस पर भी बात करूँगा। सामान्य विज्ञान से लगभग पंद्रह से तीस सवाल पूछे जाते हैं। क्लियर? पर्यावरण और जनसंख्या को लोग हल्के में लेते हैं, लेकिन हाल के वर्षों में पाया गया है कि पर्यावरण जनसंख्या से प्रश्नों की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है, इसलिए पर्यावरण पारिस्थितिकी वाले खंड को अभी से गंभीरता से लेना होगा। क्या करें इसके लिए मैं बताऊँगा। पर्यावरण जनसंख्या को अच्छे से तैयार करिएगा। आमतौर पर एक धारणा ये होती है कि अब तो 10 साल हो गए जन जनगणना आए लगभग, है ना, जनगणना की रिपोर्ट आए लगभग 10 साल हो गए, अब तो प्रश्न नहीं पूछेगा। लेकिन यही लोक सेवा आयोग आपसे फ़ायदा उठाएगा और आपको धक्का लग जाएगा। हो सकता है कि 2021 में जनगणना की नई रिपोर्ट आए, लेकिन हो सकता है कि 2019-20 में जनगणना से खूब सवाल आपसे पूछ लिए जाएँ। इसलिए तैयार रहिए, एक बार धोखा हो चुका है पिछले साल। जनगणना से ही लगभग 15 से 17 सवाल पूछे गए थे। इसलिए पॉपुलेशन सेंसस को गंभीरता से लीजिएगा। मैं बता दे रहा हूँ कहां पे ज्यादा ध्यान देना है, चर्चा करता हूं। पॉलिटी में लगभग 15 से 20 सवाल पूछे जा रहे हैं। इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी में 12 से 17 सवाल। यूपी स्पेशल को बहुत ज्यादा गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लगातार पिछले सात आठ सालों से देखा गया है कि चार पांच सवाल ही पूछे गए हैं यूपी स्पेशल से, इससे ज्यादा नहीं पूछे गए। यूपी स्पेशल में भी जो प्रश्न पूछे गए हैं उनमें से भी कुछ करंट अफेयर्स से रहे, यानी करंट अफेयर्स में आप उत्तर प्रदेश स्पेशल पढ़ लेते हैं तो आपके कवर हो जाते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि क्या करें इसके लिए। सबसे पहले मेरा जो सुझाव है उसको ध्यान से आप सुनेंगे तो 15 दिसंबर की परीक्षा में आपको मदद मिलेगी। क्या सबसे ज्यादा आपको फोकस करना चाहिए इस समय करंट अफेयर्स पर। करंट अफेयर्स को हम नंबर एक पे रखते हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स नंबर एक पर रखते हैं। सबसे ज्यादा आपको करंट अफेयर्स पढ़ना होगा, जहां से हमने बताया कि किसी किसी वर्ष 40 सवाल भी पूछे गए, यानी 150 में से 40 तो सीधे ही से आ जाएँगे। क्या पढ़ें? आईएएस प्रीलिम परीक्षा में क्या पढ़ें इतना श्योर नहीं होता है, लेकिन यूपीपीसीएस प्रीलिम एग्जाम में क्या पढ़ें ये पूरी तरह से श्योर है। मैं किताबों का नाम लेने से बचता हूं क्योंकि ज्यादातर लोग कहने लगते हैं कि मार्केटिंग कर रहे हैं किताब की, ऐसा कुछ नहीं होता है। ईमानदारी से कभी बात की जाए तो उसको आपको सुनना चाहिए। करंट अफेयर्स के लिए अनडाउटेडली बिना किसी संदेह के दो मैगजीन हैं, तीन मैगजीन प्रमुख हैं, जिनमें से आप कोई भी दो ज़रूर पढ़िए। वार्षिकी खरीद लीजिएगा, अभी मार्केट में वार्षिकी नहीं आई है तो मंथली ही पढ़िए। एक है घटना चक्र की वार्षिकी जो कि दृष्टि नाम से आती है, दूसरी है परीक्षा मंथन, मंथन की वार्षिकी। मंथन की जो वार्षिकी है वो लक्ष्य के नाम से आती है। घटना चक्र की वार्षिकी दृष्टि यानी एक वर्ष का होता है। इसी तरह से मंथन की वार्षिकी लक्ष्य के नाम से आती है, लक्ष्य भी एक वर्ष का होता है। और एक है घटनासार। आप इन तीनों में से कोई भी दो वार्षिकी लेकर अभी से रटना, पढ़ना, घोटना शुरू कर दीजिए। अगर 35 सवाल भी पूछे जाएँगे तो उसमें राष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय, खेल कूद, भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित जो करंट होता है, उत्तर प्रदेश स्पेशल संबंधित जो करंट होते हैं, ये सारे सारे अधिकतर आपके यहाँ से अभी तक कोई कोई वर्ष ये बदनाम हो गए हैं, सवाल कम पूछे गए हैं, लेकिन ज्यादातर इन्होंने लोकप्रियता हासिल की है, वहाँ पे इनसे सवाल पूछे गए हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं कि विभिन्न जगहों से एक जगह कलेक्ट कर देते हैं, है ना। तो विभिन्न जगहों से विभिन्न तरह की घटनाएँ और समाचार ये कलेक्ट कर देते हैं, इसलिए निश्चित रूप से मदद मिलती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इन दोनों में से, इन तीनों में से कोई दो ज़रूर पढ़िएगा आप, किसी एक पर डिपेंड मत होइएगा, ये सलाह है, किसी भी एक पर डिपेंड नहीं होना है। पंद्रह दिसंबर की परीक्षा की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर मार्केट में वार्षिकी, अगर पंद्रह दिसंबर को परीक्षा है तो इन तीनों की वार्षिकी काफी देरी से ये जारी करते हैं, ताकि पंद्रह दिन पहले तक की खबरें भी इनके पास हों। तो मेरे ख्याल से इनकी वार्षिकी आपको पच्चीस नवंबर के लगभग मिलेगी, बीस नवंबर, बीस नवंबर ले लेते हैं, इनकी वार्षिकी आपको बीस नवंबर के लगभग मिलेगी। लेकिन अभी मार्केट में इनकी अर्धवार्षिकी होगी मेरे ख्याल से। अगर पता करिए कि इन तीनों में से किसकी अर्धवार्षिकी है, यानी छमाही वाली पत्रिका, अगर अर्धवार्षिकी मिले तो उसे जरूर लीजिए, अर्धवार्षिकी में भी न मिल पाए तो तिमाही जरूर होती है। ये सभी तीन स्तरों पर जारी करते हैं, तिमाही पत्रिका भी जारी करते हैं, छमाही भी और वार्षिकी भी जारी करते हैं। तो मार्केट में तिमाही पत्रिका हो, चाहे अर्धवार्षिकी हो, चाहे वार्षिकी हो, खरीदते रहिए। और जब वार्षिकी जारी हो जाएगी तो इनकी वार्षिकी खरीद लीजिएगा, दृष्टि, लक्ष्य या घटना सार। क्लियर? इससे आपका करंट अफेयर्स बहुत ज्यादा कवर हो जाएगा। यकीन करिए लगभग लगभग आपका 80 प्रतिशत से ज्यादा करंट अफेयर्स ये क्लियर करवा देते हैं यूपीपीसीएस के लिहाज से। दूसरे स्तर पर क्या पढ़ें? दूसरे स्तर पर मैं बताऊँगा कि आप दूसरा स्थान देंगे इतिहास विषय को। इतिहास विषय से साफ लेकर है कि 25 से 30 प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इतिहास विषय में भी सबसे ज्यादा ध्यान दें इस पे, आधुनिक भारत के इतिहास पे, राष्ट्रीय आंदोलन पे सबसे ज्यादा ध्यान देना है। मध्यकालीन भारत से दो तीन दो तीन सवाल पूछे जा रहे हैं। अगर मान लेते हैं 30 सवाल इतिहास विषय से पूछे गए तो इनमें से 22 सवाल, 20 से 22 सवाल आपके आधुनिक भारत के आंदोलन और राष्ट्रीय राष्ट्रीय आंदोलन से रहेंगे, सॉरी इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन से।
इसलिए दूसरे नंबर पे इसे रखना है। क्लियर? इतिहास के लिए क्या पढ़ें? मैं बता दूँ कि दूसरे नंबर पे इतिहास, तीसरे नंबर पे आपको भूगोल रखना है, ठीक है? चौथे नंबर पे आपको पर्यावरण और जनसंख्या रखना है। हाल के वर्षों में पाया गया है कि चाहे संघ लोक सेवा आयोग हो या राज्य लोक सेवा आयोग हो, पर्यावरण, जनसंख्या और नगरीकरण इन क्षेत्रों से पर्यावरण, जनसंख्या और इसमें नगरीकरण मैंने नहीं शामिल किया है, अर्बनाइजेशन, पर्यावरण, जनसंख्या और अर्बनाइजेशन एक खंड में रखे जाते हैं। यहाँ से पूछे जाने वाले सवालों की संख्या लगातार हाल के वर्षों में बढ़ती गई है, इसलिए ये एक अलग विषय के रूप में स्थापित हो चुके हैं प्रीलिम एग्जाम में। यहाँ से 18 से 25 सवाल पूछे जाएँगे। मेरा आकलन है कि 20 सवाल से कम इस साल नहीं पूछे जाएँगे। क्यों? क्योंकि ट्रेंड लगातार बदलता जा रहा है। पर्यावरण एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में उभरा हुआ है, इसलिए पहले नंबर पर करंट अफेयर्स को रखिए, दूसरे नंबर पर इतिहास, तीसरे नंबर पर भूगोल और चौथे स्थान पर आप पर्यावरण जनसंख्या विषय की तैयारी करिए। क्या पढ़ें? इतिहास, भूगोल और पर्यावरण में आता हूं। मैं पहले क्रम बता दूँ कि किस नंबर पे आप इसे रखेंगे। तीसरे स्थान पे, पांचवें स्थान पे आपको सामान्य विज्ञान पढ़ना चाहिए। विज्ञान में दो खंड होते हैं, जनरल साइंस और साइंस टेक। साइंस टेक हमेशा अपडेट पूछा जाता है, आज का पूछा जाता है, समसामयिकी से पूछा जाता है। तो जो साइंस टेक का हिस्सा है, आप इन तीनों में से कोई भी दो पढ़ेंगे तो साइंस टेक वहां पे कवर हो जाएगा। क्लियर? लेकिन जो जनरल साइंस होता है वो फिक्स है, किताबों में है, वो फिक्स है किताबों में, उसमें कोई बदलाव नहीं होता है। जनरल साइंस के लिए क्या पढ़ें? आता हूं। साइंस टेक के लिए यहां से कवर हो जाएगा। पर्यावरण से भी जो अपडेटेड प्रश्न है यहां से कवर हो जाएँगे। साइंस के भी, साइंस टेक के भी प्रश्न यहां से कवर हो जाएँगे। भारतीय अर्थव्यवस्था का भी जो अद्यतन आंकड़े हैं और अपडेटेड खबरें हैं वो यहां से कवर हो जाएँगे, समसामयिकी से हो जाएँगे। तो मैं शुरू में पांच विषय रखता हूं कि आप इन पांचों की तैयारी सबसे पहले कीजिए। समसामयिकी, करंट अफेयर्स, इतिहास, भूगोल, पर्यावरण, जनसंख्या और नगरीकरण। अगर आप इन पांचों और इसके बाद विज्ञान, इन पांचों को अगर आप प्राथमिकता में रखेंगे तो आपको पास होने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। एक सत्य यह है कि सभी विषय बराबर मात्रा में कोई भी तैयार करने वाला अब तक इस धरती पर पैदा नहीं हुआ है, है ना। इसलिए हमें डरना छोड़ देना चाहिए कि मेरी तो भारतीय अर्थव्यवस्था बड़ी कमजोर है, मेरी तो पॉलिटी बड़ी कमजोर है, क्या करूं, मेरे पड़ोसी का पॉलिटी काफी मजबूत है, मुझसे आगे निकल जाए। ऐसा कुछ नहीं है। आप तीन से चार विषयों पर अगर कंट्रोल ढंग से कर लेते हैं, और लंबे समय का अनुभव ये रहा है कि किन्हीं तीन विषयों पर अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो प्रीलिम परीक्षा नहीं रुकती है। इसलिए सलाह दूंगा कि इन तीन महीनों में तीन विषयों पर सबसे ज्यादा कंट्रोल करिए। ये तीन विषय होंगे आपके करंट अफेयर्स, हिस्ट्री और ज्योग्राफी। इन पर सबसे ज्यादा ध्यान दीजिए। उसके बाद जो समय बचे सामान्य विज्ञान और पर्यावरण खंड जरूर देखिए। क्लियर?
बाकी पर मैं चर्चा नहीं करूँगा कि इन पर भी ज़ोर दीजिए, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप इन तीन महीनों में किन किन पर ज़ोर दे सकते हैं और किन पर ज़ोर आप नहीं दे सकते हैं। क्लियर? इनको आप प्राथमिकता में रखिएगा। क्लियर? अगर आप मुझसे सलाह मांगते हैं, बाकी आप इधर उधर से भी सलाह ले सकते हैं। सलाह वैसे ज़्यादा नहीं मांगनी चाहिए, ज़्यादा जगह से सलाह लेने से नुकसान होता है। हर आदमी का तरीका, टाइम टेबल, हर आदमी का किताब अलग होता है, हर आदमी का उत्तर भी अलग होता है, सब कुछ अलग है इस दुनिया में। इस दुनिया में कोई भी दो सलाह एक जैसे नहीं हो सकते हैं, जैसे हम और आप एक जैसे नहीं हो सकते हैं, उसी तरह से कोई दो सलाह भी एक जैसे नहीं हो सकते हैं। आईएएस परीक्षा में प्रत्येक साल या पीसीएस परीक्षा में प्रत्येक साल जब रिज़ल्ट आता है तो हज़ारों लोग पास होते हैं। उन हज़ारों लोगों में से किन्हीं भी दो लोगों के उत्तर एक जैसे नहीं होते हैं, सभी अलग अलग उत्तर लिखकर टॉपर बनते हैं। तो कहने का आशय यह है कि अपनी भी एक आम राय कायम करना सीखिए धीरे धीरे। हमेशा सलाह मांगने से खराबी पैदा होती है। क्लियर? तो इन पर ध्यान दीजिए। अब सवाल यह उठता है कि कहां से पढ़ें? तो ये हो गया कहां से पढ़ें। सबसे पहला उपाय जो मैं बता रहा हूं, पिछले आठ सालों का जीएस का प्रश्न पत्र, यूपीपीसीएस परीक्षा, यूपीपीसीएस प्रीलिम एग्ज़ाम, पिछले आठ सालों का जो जीएस का प्रश्न पत्र है उसे सॉल्व करना है। ये बहुत कारगर उपाय होता है। अगर कोई कहे कि अब प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, इन बातों का मतलब नहीं है। प्रश्न रिपीटेड होते हैं नहीं होते हैं वो एक दूसरा मुद्दा है, उसे हटा दीजिए। लेकिन पिछले आठ वर्षों का पेपर आप हर हाल में अगले तीन महीनों में सॉल्व करेंगे। जीएस का प्रत्येक वर्ष डेढ़ डेढ़ सौ प्रश्न पूछे गए हैं इन सभी विषयों से। आप अगर पिछले आठ साल का हल कर डालेंगे तो न केवल ये बल्कि ये भी लगभग लगभग चालीस प्रतिशत से ज़्यादा तैयार हो जाता है। बहुत से प्रकाशन है अच्छे, आप जानते हैं, जो जीएस का प्रश्न पत्र सॉल्व मार्केट में डालते हैं, ऐसे प्रकाशन का नाम आप जानते हैं। सभी पॉपुलर पब्लिकेशन लगभग सॉल्व डाले हुए हैं मार्केट में, आप जाके खरीद लीजिए। करना क्या है, तीन बार, कम से कम दो बार और अधिक से अधिक तीन बार पिछले आठ वर्षों में जीएस के जो प्रश्न पूछे गए हैं उन्हें रिपीट करना है, बार बार उसे रटना है, ताकि अगर पूछा हुआ रिपीट होगा तो आपसे गलती नहीं होनी चाहिए। परीक्षा भवन से बाहर निकलेंगे तो दांतों तले अपनी जीभ नहीं दबाएँगे कि ओहो जानते हुए ये गलती हो गई, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। वहीं पे आप पीछे चले जाते हैं। जो सभी सही कर रहे हैं उसे आपको भी सही करना है, उसे मत गलत करिएगा। इसलिए पिछले आठ वर्षों का बहुत ही इत्मीनान से सॉल्व करिए, कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हाँ, जब आप तैयारी कर रहे हैं तो जो पढ़ने का मुख्य समय होता है उसमें सॉल्व मत करिएगा। आप जो अन्य समय होता है, जैसे सुबह मान लेते हैं सुबह पाँच बजे उठ के आप पढ़ाई कर रहे हैं। अब तो जो जमाना है आज का, जो नई पीढ़ी है वो सुबह पाँच बजे उठना पढ़ना भूल गई है। लेकिन जो भी आपका मुख्य समय, अगर आप सुबह आठ बजे उठ के पढ़ाई कर रहे हैं तो आठ बजे पहले किताबें पढ़िएगा, नोट्स पढ़िएगा, क्या पढ़ना है वो भी बता रहा हूं।
पिछले वर्षों का सॉल्व आप लास्ट में करिएगा, रात में जब आप थके हो या जब इंटरटेनमेंट करने का मन हो, पढ़ाई भी इंटरटेनमेंट होती है, तो जो पिछले वर्षों के पेपर हल करेंगे तो वो एक तरह का इंटरटेनमेंट ही मैं मानता हूं, है ना, उसमें मजा आता है सॉल्व करने में। पहले क्वेश्चन पढ़ा, चारों विकल्प देखा, पहले खुद का आकलन किया कि भाई मैं कौन सा सही उत्तर मानता हूं, एक सही उत्तर आपने टिक कर लिया, फिर उत्तर को ढक के रखिए, उत्तर को ढक के रखिए, है ना, नीचे उत्तर दिया होगा, फिर आप देखेंगे तो आप अपना आकलन कर पाएंगे कि मैं किस हद तक सही कर पा रहा हूं। जब आप 10 इस तरह से हल करेंगे और 10 में से 6 आप सही हल करेंगे तो आपको खुशी मिलेगी, कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। और अगर 10 में से आप 3 ही सही कर पाए तो आपके अंदर असुरक्षा पैदा होगी और आप ज्यादा मेहनत करेंगे। तो जब आप किसी प्रश्न को पढ़कर उत्तर टिक कर दें और सही उत्तर को देख लें तो उसके बाद खुश मत होइए, नीचे बॉक्स दिया हुआ है, बॉक्स में जो भी जानकारी दी हुई होती है उसे अच्छे से रटिए, वहां से प्रायः सवाल पूछे जा रहे हैं, क्योंकि जो रिलेटेड एरिया है, रिलेटेड टॉपिक है, वो बॉक्स में होते हैं। तो किसी भी प्रकाशन का, अच्छे प्रकाशन का खरीदने के बाद सॉल्व करिए और बॉक्स को खूब मन से पढ़िए। इसलिए मैं कह रहा हूं कि बॉक्स एक दो बार में नहीं याद होता है, 2 से 3 बार उसे रिपीट करिए, ठीक है, एक ही बार में नहीं, पहले एक बार पूरा सॉल्व कर डालिए। उदाहरण के लिए घटना चक्र का सॉल्व की बात कर रहा हूं, तो एक बार आप पढ़ लिया पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक, उसके बाद फिर दोबारा पढ़िए शुरू से लेकर लास्ट तक, फिर तीसरी बार शुरू करिए शुरू से लेकर लास्ट तक। 3 महीने का समय कोई छोटा मोटा समय नहीं होता, 90 दिन बहुत होते हैं। बशर्ते आप समय जाया मत करिए, फोन पर समय वेस्ट मत करिए, घूमने फिरने में समय वेस्ट मत करिए, इंटरनेट का कम इस्तेमाल करिए, यूट्यूब का इस्तेमाल केवल पढ़ने के लिए करिए, वो भी दिन में घंटा फिक्स हो कि हमको दिन में कितने घंटे यूट्यूब पर पढ़ाई करनी है। ज्यादा इंटरनेट पर रहने से भी नुकसान होता है, क्योंकि आप वनडे के अभ्यर्थी नहीं है, आप सिविल सर्विसेज के अभ्यर्थी हैं, है ना। तो समय का सदुपयोग करेंगे तो घटना चक्र अगले 3 महीनों में 3 बार आप रिपीट कर देंगे। ये काम करके देखिए, आपका विश्वास बहुत ऊंचा रहेगा। आप करेंगे? अगर आप करेंगे तो परीक्षा भवन से निकलते ही सबसे पहले मुझे याद करेंगे, मुझे अच्छा लगेगा। हाँ, तो इतिहास, भूगोल, सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, जनसंख्या, ये सभी पिछले 8 वर्षों का आप हल करके देखिए, कहीं न कहीं से आपके प्रश्न घूम फिर कर वही पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों से रिलेटेड होते हैं। दूसरी बात, कुछ प्रश्न तो डायरेक्ट वहीं से पूछ लिए जाते हैं, कुछ प्रश्न जो नहीं पूछे जाते हैं उससे भी फायदा मिलता है हल करने से। कैसे? आपको ट्रेंड का पता चल जाता है, आप ट्रेंड एनालिसिस खुद से करने में सक्षम हो पाएंगे। दूसरे से ट्रेंड क्यों पूछना? जब आप पिछले वर्षों का हल करेंगे तो आप ट्रेंड समझ पाएंगे। जब आप ट्रेंड समझेंगे तो जब आप किताबें पढ़ेंगे तो ज्यादा बेहतर समझ पाएंगे कि अरे ये सवाल तो पूछा गया था, यानी इसी के आसपास से फिर उठाया जा सकता है, है ना। अगर भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर पूछा जा चुका है तो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में कौन सा ग्लेशियर है या कौन सा नहीं है, यहां से भी सवाल पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर उत्तराखंड राज्य में है, 4 ग्लेशियर का नाम दे दिया और आपने गलत कर दिया। क्यों? क्योंकि आपने रिलेटेड एरियाज पढ़े ही नहीं थे। हो सकता है पूछ ले निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर सिक्किम राज्य में अवस्थित है, पूछ, पूछा जा सकता है ना। इसी तरह से पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर जम्मू कश्मीर राज्य में अवस्थित नहीं है। तो एक सवाल अगर ग्लेशियर से पूछा गया था, उससे रिलेटेड सारे सवाल तैयार रखिए अपने पास, अच्छा रहेगा। तो पिछले आठ वर्षों का सॉल्व करके देखिए, अगर समय मिले तब दस वर्षों का करिएगा, लेकिन पहले आठ वर्षों का, क्लियर? पहले आठ वर्षों का करिए, यानी वर्ष 2011 से लेकर वर्ष 2018 तक की परीक्षा का सॉल्व कर डालिए। आपका क्या क्या काफी हद तक तैयार होगा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, जनसंख्या, पॉलिटी। पॉलिटी का लगभग लगभग सारा सवाल मैं बता दूं, कोई कुछ भी कहे, लेकिन इंडियन पॉलिटी का लगभग सारा सवाल रिपीटेड होता है, बहुत कम ही सवाल होते हैं जो नए बनते हैं। इकोनॉमी का रिपीटेड कम होता है, इकोनॉमी के ज्यादा सवाल दृष्टि, लक्ष्य, घटना सार जैसी, जब आप वार्षिकी खरीदेंगे या कोई भी वार्षिकी खरीदिए, वहां से अपडेटेड सवाल आजकल ज्यादा आ रहे हैं। इसलिए परंपरागत घटना, सॉरी परंपरागत इंडियन इकोनॉमी से कम सवाल आते हैं। मान लेते हैं कि इस साल चौदह सवाल आए इंडियन इकोनॉमी से, तो उन चौदह सवालों में से लगभग आठ से नौ सवाल आपके करंट अफेयर से रहेंगे इंडियन इकोनॉमी के। तो समय कम है, समय कम है तो क्या मैं किसी बड़े पोथे का नाम बता दूं, दो चार किताबें बता दूं ताकि आप पढ़ते रहिए और पढ़ ही ना पाए। मैं वो उपाय बता रहा हूं जो किए जा सकते हैं। तो घटना चक्र से आप करंट के सवाल मत हल करिएगा। घटना चक्र में मान ले पूछता है कि 2015-16, मान लेते हैं 2016 का पेपर आप हल कर रहे हैं, मान लेते हैं घटना चक्र में 2016 का भारतीय अर्थव्यवस्था का कोई प्रश्न आप हल कर रहे हैं। अब उसमें पूछ रहा है कि वर्ष 2017 16-17 में भारत का सबसे गरीब राज्य कौन सा था, तो उस आंकड़े को पढ़ने का कोई मतलब है नहीं, क्योंकि वो परंपरागत सवाल नहीं है, वो 2016-17 के मैगजीन से उठाया गया था, आप उसे सॉल्व करने का कोई मतलब नहीं है। तो किसी खास वर्ष का सवाल अगर पूछ रहा है, आंकड़ा पूछ रहा है इंडियन इकोनॉमी में, तो उसे मत हल करिए, छोड़ दीजिए, या पढ़ भी सकते हैं, उससे कुछ ना कुछ आप अपडेटेड तो हो ही जाते हैं। जैसे हर बार बिहार या तो पिछड़ा रहेगा या तो उड़ीसा पिछड़ा रहेगा। इसी तरह से भारत के आयात निर्यात के आंकड़े अगर आप पढ़ रहे हैं, पता चला 2014 का प्रश्न आप हल कर रहे हैं और वहां पे एक प्रश्न है कि वर्ष 2013-14 में भारत में किस वस्तु का निर्यात सबसे ज्यादा रहा, नीचे चार वस्तुएं दी गई हैं। तो 2013-14 में जो सबसे ज्यादा निर्यात रहा उसका 2019 से क्या मतलब है, है ना। इसलिए जब उसमें आप भारतीय अर्थव्यवस्था वाला पिछले 10 सालों का हल करेंगे, पिछले 8 सालों का, तो संभल कर हल करिएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था वाले पिछले प्रश्न पत्र में आप केवल परंपरागत ही हल करिएगा, जैसे रोजगार, गरीबी, बैंकिंग सेक्टर, भारतीय कृषि से संबंधित जो परंपरागत सवाल होते हैं जो अपडेट नहीं होते हैं, केवल वही पढ़िएगा। क्लियर? बाकी अपडेटेड सवाल आपके यहां से आ जाएंगे।
यूपी स्पेशल चार से पाँच सवाल पूछे जा रहे हैं, सबसे लास्ट में देख लीजिएगा। अभी यूपी स्पेशल पता चला, आप वाणी पब्लिकेशन की यूपी स्पेशल या घटना चक्री की यूपी स्पेशल बैठ पढ़ रहे हैं और अगले पंद्रह बीस दिन फालतू में आपने उसमें जाया कर दिए, तो इसका कोई मतलब नहीं है। लास्ट में समय बचे तो यूपी स्पेशल देख लीजिएगा, बता रहा हूँ। अब सवाल उठता है कि सर हम तीन महीने में तो ये पूरा कवर कर देंगे, घटना चक्र बहुत अच्छे से पढ़ डालेंगे, तीन महीने क्या सर हम तो एक महीने में ही कर डालेंगे या डेढ़ महीने में, बाकी समय में क्या करें? बाकी समय में जब भी जितना भी आपके पास समय मिलेगा, बाकी समयों में आप क्या करेंगे? हमने बताया था कि यूपी पीसीएस में सामान्य अध्ययन में जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो सीधे किताबों से उठाए जाते हैं। क्लियर? तो कुछ किताबों की आप कुछ प्रकाशन के नाम बता दे रहा हूँ। निस्संदेह कुछ ऐसे प्रकाशन हैं मार्केट में जिनकी यूपी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा पर पकड़ है। मुख्य परीक्षा का ट्रेंड बदल गया है पीसीएस एग्ज़ाम में, इसलिए मुख्य परीक्षा में काम नहीं देने वाले हैं, लेकिन पीसीएस प्रीलिम परीक्षा में खूब काम देंगे। उदाहरण के लिए आप वाणी प्रकाशन की सभी पुस्तकें उपयोगी हैं, वाणी प्रकाशन और इस तरह से अन्य प्रकाशन, अन्य प्रकाशन है जो अलग-अलग प्रकाशित करते हैं। जैसे भूगोल का कोई अलग प्रकाशन हो सकता है, पॉलिटी का कोई अलग प्रकाशन हो सकता है। इस समय कम समय में अब एम लक्ष्मीकांत की इंडियन पॉलिटी आप लगे पढ़ने, पुस्तक तो बहुत अच्छी है, एम लक्ष्मीकांत की इंडियन पॉलिटी बहुत अच्छी पुस्तक है, लेकिन आईएएस एग्ज़ाम के लिए, पीसीएस एग्ज़ाम के लिए इतनी मोटी बुक अगर आप लेके पढ़ने लगेंगे तो समय का दुरुपयोग होगा। तो ऐसे में वाणी प्रकाशन की पुस्तकें पतली पतली छोटी छोटी होती हैं। आप इतिहास, भूगोल, पर्यावरण वगैरह, सामान्य विज्ञान, इस सेक्शन की किताबें सबसे पहले पढ़ लीजिएगा। किसी भी प्रकाशन की पढ़िए, इस सेक्शन की किताबें सबसे पहले पढ़िएगा उसी क्रम में। पहला तो करंट अफेयर्स है, दूसरा क्रम में है कौन? हिस्ट्री, तीसरे क्रम में है ज्योग्राफी, चौथे क्रम में है पर्यावरण जनसंख्या और पाँचवें क्रम में है सामान्य विज्ञान। इसी क्रम में आप किसी भी प्रकाशन की किताबें पढ़ लीजिएगा। मैंने वाणी प्रकाशन इसलिए कहा क्योंकि यूपीपीसीएस एग्ज़ाम देने के लिए लड़कों में काफी पॉपुलर है। उसके बाद समय मिले तभी आप पॉलिटी पढ़िएगा। वैसे मैंने बताया कि पॉलिटी के लिए पूरी तरह से पिछले आठ वर्षों के पेपर, एट इयर्स पेपर आप सॉल्व कर लीजिए और जो बॉक्स दिया हुआ होता है प्रत्येक प्रश्न के नीचे जो बॉक्स दिया होता है उसे पढ़ लीजिए, इंडियन पॉलिटी के सारे सवाल आ जाएँगे। तो बचा यही ना, यही तो बचा बस, इसी के लिए किताब पढ़नी है। इंडियन पॉलिटी की घटना चक्र से आ जाएँगे, पिछले वर्षों के पेपर से इंडियन इकोनॉमी के ज्यादातर प्रश्न अपडेटेड होते हैं, तो यही तो है ना, और क्या है, इतना ही तो पढ़ना है। इसमें भी करंट अफेयर्स किताब से नहीं पढ़नी है, तो चार ही विषय तो आपको पढ़ने हैं, इतिहास, भूगोल, सामान्य विज्ञान और पर्यावरण, यही ना, ठीक है। ये तो हो गया, मैंने कुछ किताबें और मैगजीन्स के नाम बता दिए जिससे कि तीन महीने में आप यूपीपीसीएस प्रीलिम एग्ज़ाम में सामान्य अध्ययन का प्रश्न क्रैक कर लेंगे, आराम से क्रैक कर लेंगे। तीन महीना मेहनत करके देखिए। इसके अलावा समय समय पर इन तीन महीनों को ध्यान में रखते हुए समय समय पर मैं कुछ पीडीएफ नोट्स आपके लिए अवेलेबल कराऊँगा जो सबके लिए होंगे।
क्लियर? हमारे संस्थान के पास कुछ अच्छे नोट्स हैं जो कि पीडीएफ फॉर्म में टाइप किए गए हैं, वो नोट्स मैं आपको अवेलेबल कराऊँगा। कुछ भूगोल के होंगे, कुछ इतिहास के होंगे, कुछ विज्ञान के होंगे, कुछ पर्यावरण और जनसंख्या के नोट्स होंगे। जनसंख्या और पर्यावरण के नोट्स मैं विशेष रूप से आपके लिए अवेलेबल कराऊँगा। क्लियर? हाँ, कुछ मिश्रित नोट भी अवेलेबल कराऊँगा, मतलब वो मिक्स्ड होगा, मतलब एक फैक्ट हो सकता है विज्ञान का हो तो अगला फैक्ट इतिहास का मिल जाए, अगला फैक्ट पर्यावरण का, है ना। तो कुछ मिक्स्ड नोट्स भी मैं आपको अवेलेबल कराऊँगा, क्योंकि तीन महीने में आपको तथ्यात्मक अध्ययन पर बल देना है। इसमें कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे तो आ, समय का अच्छा उपयोग नहीं कहलाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर अगर कर चुके हैं तब की बात कर रहा हूं, नहीं क्लियर है तो कॉन्सेप्ट तीन महीने में क्लियर करिए, है ना। लेकिन अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, भूगोल मेरे साथ पढ़ ही चुके हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो भूगोल में कुछ फैक्चुअल नोट्स मैं आपको अवेलेबल करा दूँगा। क्लियर? तो कुछ पीडीएफ नोट्स मैं समय समय पर प्रत्येक सप्ताह अवेलेबल कराता रहूँगा, अपनी तरफ से सबके लिए होगा, उसके लिए कोई शुल्क नहीं होगा।